हेलो फ्रेंड्स मैं मंजुश्रिवास्तव अपने चैनल में आपका हार्ट दिक स्वागत करती हूं फ्रेंड्स यह जो आप देख रहे हैं यह पैसी फ्लोरा है इसको पैशन फ्लावर भी कहते हैं इसे कृष्ण कमल भी कहते हैं और इसको कौरफ पंडव का फूल भी कहते हैं और इसको राखी फूल की बेल भी कहते हैं बहुत सुन्दर दिखने वाला फूल है आप देख रहे हैं कितना खुबसूरत है यह और इसकी पत्तियों की डिजाइन भी बड़ी अच्छी है आज हम इसी के बारे में बात करेंगे कि इसको कैसे लगाया जाता है इसकी देखवाल कैसे की जाती है तो फ्रेंच यह बहुत टफ बेल है और बहुत आसानी से हर तरह की मिट्टी में लग जाती है लेकिन गमले में लगाते हैं तो इसकी मिट्टी हमको अलग से बनानी पड़ती है तो सबसे पहले बात करते हैं कि इसके colors इसमें और आते हैं यह आप इसमें purple देख रहे हैं ऐसा pink भी आता है same flower और maroon color में भी होता है और white भी होता है तो मेरे पास पहले मेरून वाला था वो सूख गया तो मैंने नई बेल खरी दिये तो यह मैंने चार महीने पहले खरी दी थी और यह इसने मुझे एक फिट की बेल उसने मुझे दी थी 200 रुपे में और इसको मैंने आटे के पैकेट में लगा रखा है इसको उतारना तो जमीन और हर तरह की मिट्टी में लग जाती है, फूल इसमें तभी आते हैं, थोड़ा मौसम गरम हो, उमस वाला हो, बारिश वाला हो, तब आते हैं इसमें फूल, तो अभी फूल इसमें सेप्टेंबर, अक्टूबर तक बहुत अच्छे आते रहेंगे, तो जो इसकी स्वाइल बन सेटेंट, बनपार्ट कंपोस्ट और बनपार्ट उसमें गाडन स्वाइल, तेन परसेंट उसमें आप कोको पीट मिला लिजे, क्योंकि प्लांट को नमी सहीए ही चाहिए, एक चीज़ आप लोग सब लोग ध्यान में रखेगा हमेशा, चाहे कोई सी भी बेल लगाएं, वाली बेल हो चे सब्सीों वाली बेल हो उनको पानी की बहुत ज़रुत होती है तो इनकी मिट्टी आप जब भी बनाएंगे तो उस में कोको पीत थोड़ी सी ज़रूर मिला ले ना और ना कोको양ा कि lock फűल मिला सकते हैं उस्ते क्या ह्या कि इनकी कॉलिटी होती है कोको पीट की ना रिटेन कर के रकते हैं जू पानी पानी सबमें चाहिये होता है क्योंकि इनकाइमें कोई ho拿ट होती है छिसके सहारे ले ख़डी साके पानी नहीं होने से वोर्जा जाती है पूरी लटक सी जाती है तो इसलिए को को पीट मिलाना जरूरी है सेकेंड चीज आती है इसकी लोकेशन इसको फ्रेंड्स इसको यह ना डायरेक्ट पूरे पांच-छे घंटे की दूप इसे नहीं चाहिए इसे सुबह की या शाम की एक-दो गंटे की पूप गई और फिर दीवार खड़ी हो जाती है इसी तरह से हमको इसको लगाना चाहिए तो यह इसका लगाने का मतलब लोकेशन हो गई नेक्स चीज इसकी वाटरी पानी का इसको आपको धिहान रखना चाहिए क्योंकि इसमें सब भी बेलों को पानी जाधा चाहिए होता बाद आती है बाद इसके फर्टिलाइजर की तो फ्रेंट्सिस को सभी बेलों को साल में दो बार फर्टिलाइजर जरू देना चाहिए उनके फूल आने के पहले ठीट है तो एक हो गया फरवरी में दूसरा हो गया यह जून जुलाई में क्योंकि बारिश में होती है इसकी इसलिए तो उपर से थोड़ी सी मिट्टी हटा दीजे और फिर उसमें आपको ओबर की खाद कंपोस्ट वर्मी कंपोस्ट या बॉन मील वह भी डाल सकते हैं बनाना पील की फर्टिलाइजर भी डाल सकते हैं और नहीं हो तो फिर आप डिय पी वगेरे भी डाल सकते हैं अभ और ये बेल की तरह भी चल जाएगी, और मतलब आप उसे काटब कूटके जाडी की तरह भी रख सकते हैं, आप ये इसमें देखे रहे हैं ने इसके टेंडिल्स, ये जो है किसी भी चीज के समपर्क में आखं़ में लपिड जाते हैं और सहारा लेके चड़ते चले जाते हैं, तो यह हो गया और फर्टिलाइजर का जो मैं आपको क्वांटिटी बता रही हूं वो 15 इंच के गमले के लिए बता रही हूं फिर आप अपने प्लांट के साइस के और पॉट के साइस के साफ से उसको कम जादा आप उसे कर सकते हैं 15 इंच के एक पॉट में अच्छा बड़ा प्रेंगा चमच भर के दो चमच बान मील आप गमले में डाल सकते हैं एवरी महीने में एक महीने में एक बार और किनारे का निच्छा पहले गमले के एक रिंग सी बना लीजे खोद के और फिर उसमें खाद राल के मिट्टी से कवर कर दीजिए और पानी डाल दीजिए यह तरीका हो गया काद जालने का इसके नेक्स आती है कि इसमें पैस वगेरा तो फ्रेंट जिसमें ऐसा इतने खास कोई पैस वगेरा लगते नहीं लेकिन इसमें फंगर्स का बहुत जल्दी एक ट्रेक्ट होता है क्योंकि ओवर वाटरिंग से भी इसमें रूट रॉट हो जात और बाकी पैस से बचने के लिए यह है कि एवरी 15 डेस पे जैसे आप रोटेशन में सभी प्लांट पे नीम उयल और डिश्वाश का सोप इस्प्रे बनाकर आप डाल रहे हैं वही आप इस पर डालते रहेंगे तो प्लांट बहुत अच्छा आपका चलता रहेगा तो अब मैं आप नीचे देख रहे हैं इसका यह अंधर जिसमें लगें तो यह फाइव हैं तो यह पंडव हैं और यह बीच में जो गोल-गोल सा है स्टिग्मा तो यह द्रॉप दी है वह हमको ऐसे सिखाती है थी मुझे लगता है सारी नानियां और दादियां इसी तरह की स्टोरी सब बच्चों को सिखाती रहती है लेकिन यह फूल बहुत अच्छा है और इसमें से बहुत अच्छी खुश्बू भी आती है जब काफी सारे फूल के लिए होते हैं तो आसपस थोड़ी-थोड़ी खुश्बू भी फैली रहती है तो इस बेल को आप ज़रूर लगाईए तो अब बात आती है कि इसके प्रपोगेशन की तो इसका प्रपोगेशन बहुत आसानी से हो जाता है पहला तो यह कि आप कोई वी जो पैशन फूड़ आप खाते हैं उसके सीज रख लें और मिट्टी में दबा दें उससे बेल उगाईगी एक तरीका तो यह हो गया दूसरा कि आपके किसी फ्रेंड के पास यह लगी हुए बेल तो आप इस वहां से एक डाली ले ले और इसके एक या दो नोड्स मिट्टी में दबा दें तो आपका एक प्लांट और तो यह हो जाएगा ठीक है तीसरा एक और तरीका होता एयर लेरिंग का वो मैं आगे आपको जाने में आगले वीडियो में इसी तरह की जानकारी लेकर फिर उपर सित होंगी तब तक के लिए बाइबाए